उसमें हमने कस्में खाई थी कि जनता की सेवा करना मेरा धर्म है और उसी धर्म के अनुसार मैंने जनता की सेवा की। दस साल के अंदर उतना नहीं दिखा था, लेकिन इस साल हमारे Panchayat का बहुत ही बाढ़ से खराब स्थिति थी। अपने Panchayat में रोड, नाला, पुल, पुलिया का काम भी किया है। ये गलत बात है, हमारे Panchayat में आंगनबाड़ी सेंटर जितना है मैं उसको समय समय पर विजिट करता हूँ।
बिहार में Panchayat चुनाव चल रहा है। Panchayat चुनाव की तमाम खबरें हम आप तक पहुंचा रहे हैं। हालात ऐसे हैं कि अगर मुखिया जी, अगर कोई भी प्रतिनिधि एक बार मुखिया बन जाते हैं तो उनके घरों का विकास हो जाता है, बिल्डिंगें नज़र आती होंगी, गाड़ियां भी आपको बदलते हुए मुखिया जी नज़र आएंगे। अगर एक बार चुनाव जीत गए तो अगली बार जनता जिताएगी या नहीं जिताएगी, इस बात का संदेह खुद मुखिया जी को भी होने लगता है। एक मुखिया प्रत्याशी छाजन हरिशंकर पश्चिमी क्षेत्र मुजफ्फरपुर से हम लोग एक ऐसे प्रत्याशी के साथ में खड़े हैं जो इस बार अपना तीसरा टर्म पूरा करने के बाद एक बार फिर से चौथे टर्म यानी चौथी बार मुखिया पद के लिए आवेदन कर चुके हैं, श्याम नंदन सिंह कुशवाहा। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, हम लोग जानने के लिए निकले थे Report Card.
जी।
आपने सुना हमने कैसे इंट्रो किया। अगर कोई एक बार मुखिया बन जाता है तो फिर अगली बार उसे खुद संदेह होता है कि हम जीतेंगे या नहीं जीतेंगे। तीन बार का टर्म आपने पूरा किया है, आखिरी टर्म में विकास के कार्यों का पहले आप वर्णन कीजिए।
देखिए, ऐसा है कि हम जो शपथ लिए थे उसमें हमने कस्में खाई थी कि जनता की सेवा करना मेरा धर्म है और उसी धर्म के अनुसार मैंने जनता की सेवा की है। मैं 2006 से यहाँ हूँ। 2006 में सबसे पहली बार बाढ़ आया था, उस समय मैंने पूरे Panchayat को बाढ़ राहत दिलवाया था। उसके बाद समय समय पे कृषि इनपुट और इंश्योरेंस, जिससे लोगों का बाढ़ में क्षति हुआ, उसके लिए कृषि इनपुट और मतलब इंश्योरेंस का लाभ लोगों को दिलवाने का काम किया है। अपने Panchayat में रोड, नाला, पुल, पुलिया का काम भी किया है। कुछ जगहें हमारी रोड की कमी है अभी भी और कुछ नाले की कमी है। इस बार जो बाढ़ दिखा हमारे Panchayat में 2007 के बाद पहली बार उतना ज़्यादा बाढ़ दिखा। 10 साल के अंदर उतना नहीं दिखा था, लेकिन इस साल हमारे Panchayat का बहुत ही बाढ़ से खराब स्थिति था। लेकिन हम लोग प्रयासरत थे, लेकिन सरकार के द्वारा कुढ़नी प्रखंड को बाढ़ क्षेत्र घोषित नहीं किया गया। इसलिए उनको सही से लाभ नहीं मिल पाया है। लेकिन सरकार की महत्वाकांक्षी योजना, हमारे माननीय सम्माननीय मुख्यमंत्री नीतीश बाबू का जो सबसे अच्छी योजना है नल जल योजना, हमारे Panchayat में ग्यारह वार्ड हैं। मैंने पूरे वार्ड में जल नल का ना काम पूरा किया है और थोड़ी बहुत त्रुटि को छोड़कर आज भी लोगों को स्वच्छ जल पानी मिल रहा है।
सात निश्चय योजना का आपने जिक्र कर दिया। सात निश्चय योजना में सात प्रकार के काम आते हैं। इनमें तमाम अगर मुद्दों पर नज़र डालें, तमाम अदर पंचायतों में अगर हम घूमें, उसमें भ्रष्टाचार के मामले भी सामने आए।
देखा जाए हमारे Panchayat का जो पीसीसी हुआ है आपके नज़र नज़र में है। मैंने ये पीसीसी कराई है, इसको आप देख सकते हैं कि इसकी क्वालिटी क्या है, गुणवत्ता क्या है। मैं ये बताना चाहता हूँ कि जल नल सात निश्चय के अंतर्गत जल नल आता है। जल नल के जांच हेतु दो बार हमारे माननीय डीएम साहब इस Panchayat में आ चुके हैं, भ्रमण कर चुके हैं, जांच कर चुके हैं और पटना से ज्वाइंट सेक्रेटरी भी एक बार यहाँ आ चुके हैं और वे देख चुके हैं।
भ्रमण कर चुके हैं।
इसके लिए बार बार उनके द्वारा हमको प्रोत्साहन भी मिला है, शाबाशी भी मिली है।
सर, लगातार आप काम का अपना जिक्र कर रहे हैं। आपने कहा कि कुछ जगह त्रुटियां अब भी रह गई हैं, पुल और पुल और गलियों को लेकर के।
हाँ, अभी भी जी, आज भी
तीन टर्म पूरा करने के बाद भी अगर त्रुटि रह जाए।
जी ऐसा है जो सरकार का संसाधन आएगा, जो सरकार के द्वारा राशि मुहैया कराई जाएगी कैटेगरिया के अंतर्गत, चूँकि कोई भी योजना के अंतर्गत जो राशि आती है उसके साथ साथ एक चिट्ठी लगी हुई होती है, उस चिट्ठी के अनुरूप ही हम लोग कार्य करवाते हैं।
बिल्कुल मुखिया, हाँ।
और उसके तहत आज भी जो बाढ़ की स्थिति हुई उसमें दो तीन जगह Panchayat में हमको दिखा कि नाला बहुत ही ज़रूरी है। जैसे सबसे पहले मैं अपने Panchayat में जहाँ खड़ा हूँ इससे पश्चिम थोड़ी सी नाला की कमी है, जो नाला बन जाए तो दिक्कत नहीं आएगी। दूसरा छाजन खरियार पर है और तीसरा छाजन संग्राम में है। तीन जगह लगभग 500, 400, 300 फीट के आसपास है जो नाला मेरे लिए बनाना आज के बाढ़ परिप्रेक्ष्य को देखते हुए, बाढ़ की स्थिति को देखते हुए मैं लोगों से वादा करता हूँ, किया हूँ और आपके चैनल के माध्यम से भी वादा करता हूँ कि सर लोग अगर हमको मौका देंगे तो पहला कदम मेरा इन नालों के बनाने में होगा।
मुखिया जी जिस योजना या फिर बिहार सरकार के जिस नियम का हवाला दे रहे हैं उसके बारे में इस वीडियो के अंत में हम जरूर बता कर जाएंगे। फिलहाल इनसे हम चर्चा और भी करेंगे। खास तौर पर मनरेगा योजना की जैसे ही बात आती है, भ्रष्टाचारी और अफसरशाही हावी रहती है। लोग ये बताते हैं कि जिनका कार्ड बना है उनको जॉब नहीं मिलता है, जिनको जॉब मिलता है उनको पैसे नहीं मिलते हैं।
देखिए, सबसे पहले जॉब कार्ड के नियम को जानना बहुत ज़रूरी है। जॉब कार्ड का नियम है सरकार की, उस पर जो रोज़ है, रोज़ कहें या जो मतलब है पर डे का जो डेली बेसिस रोज़ है वह बहुत कम है। रोज़ कम होने के कारण सभी मजदूर उसमें काम नहीं कर पाते हैं। और सरकार का नियम है मनरेगा योजना नहीं है, मनरेगा एक एक्ट है जिस एक्ट के तहत हर आदमी को अधिकार मिला हुआ है कि वह सौ दिन का काम मांग सकता है। सौ दिन का काम मांगेगा, मांगने के बाद ही काम दिया जाता है। अगर पहला रोजगार सेवक को काम मांगता है, रोजगार सेवक नहीं देता है और वो आदमी देने में असमर्थ रहता है तो उससे उसकी मतलब है जो क्या कहते हैं भत्ते की वसूली की जा सकती है जो उसके मानदेय से कटेगा। मैंने मनरेगा में समिति के द्वारा काम हुआ है, मेरे द्वारा भी काम हुआ है, जिसमें लोगों को कार्य मिला है।
अच्छा, लगातार आप विकास कार्यों का जिक्र कर रहे हैं, चौथा टर्म भी है आपका, लगातार आप मुखिया रहे हैं। ये बताइए, जनता के बीच आप जा रहे हैं, अपने ही विकास कार्यों को लेकर जा रहे हैं?
जी, मेरी प्रचार गाड़ी भी यही कहती है और मैंने जो प्रचार किया है उसमें भी मैंने यही कहा है कि अगर मैं आपके सुख दुख में आपके Panchayat में विकास काम देखे हैं, हमको देखे हैं, हमारे कार्य को देखे हैं, तो हमको वोट दीजिए। हमारी प्रचार गाड़ी भी यही देख कहती है।
नहीं तो मत दीजिए।
नहीं, नहीं दीजिए। अगर हम उसके योग्य नहीं हैं तो हमको नहीं दीजिए, दूसरा योग्य है उसको दीजिए।
चलिए, योग्य होने की बातें अगर आप कर रहे हैं तो योग्यता पर ही आ जाते हैं।
जी।
कौशल विकास योजना, आपके क्षेत्र के कितने युवाओं को प्रशिक्षण दिया गया है?
जी। जी, बहुत सारे लड़कों को इसकी जो है, इसका मतलब है प्रशिक्षण दिलवाया गया है, जो सरकार के विभिन्न जो मतलब है क्या कहते हैं कॉलेज हैं, जगह है, वहाँ पे मिला है।
कॉलेज जगह या फिर ब्लॉक स्तर पर जो प्रशिक्षण केंद्र बनाकर स्किल डेवलपमेंट का जो कोर्स कराया जाता है, कराया गया है, इसका कोई आंकड़ा है आपके पास?
वहाँ जी, वहाँ पे वहाँ भी कराया गया है। जी हाँ, कराया गया। नहीं, यहाँ करा नहीं है।
आप तो मुखिया प्रतिनिधि हैं,
हाँ, पर मुखिया प्रतिनिधि है तो भिन्न भिन्न जगहों की हैं, सभी का आंकड़ा लोगों के सामने नहीं, सभी लोगों का आंकड़ा लोग के सामने डिस्ट्रीब्यूट करना मेरा धर्म नहीं है।
वार्ड के पास होना चाहिए। चलिए, एक और सवाल, मुखिया जी लोगों का काम होता है आम सभा लगाना, निजी मुद्दों को समझना, क्या इस प्रकार का कार्यशैली आपके द्वारा?
जी जी जी। देखा जाए मेरे Panchayat में हर समय समय पे आम सभा कराई गई है, लोगों की बात सुनी गई है। आज भी विगत चुनाव शुरू होने से पहले हमारा Panchayat भवन खुला रहता है, मैं प्रतिदिन उसमें बैठता हूँ। हमारे जो Panchayat के कर्मचारी हैं सभी लोग बैठते हैं, जो सारे लोग जानते हैं।
चलिए, आखिरी सवाल मेरा आपसे ये रहेगा कि तीन टर्म पूरा करने के बाद चौथे टर्म के लिए आप आवेदित हैं, विकास कार्यों को लेकर के ही जनता के बीच जा रहे हैं। ये कौन सी ऐसी रणनीति है जो तीन बार से आपको मुखिया बना रही है, चौथी बार फिर एक बार आप मैदान में हैं? ये मैं ये नहीं, जनता नहीं, वो नेता वाली बात नहीं मुखिया जी।
ये तो जन
हम ये सवाल इसलिए पूछ रहे हैं कि जो मुखिया जी एक बार काम काज कर लेते हैं उसके बाद फिर उन्हें भी संदेह होता है। मैंने शुरू में ही इंट्रो में कहा है, वो बताइए कि हम भी मुखिया जी को जाकर के दिखा सके, बता सके कि एक मुखिया ऐसा भी है जो तीन बार का काम काज पूरा करने के बाद चौथी बार आवेदित है और जनता के बीच अपने ही कामों को लेकर जा रहा है।
बस मैं तो इतना ही कहना चाहूँगा कि जनता का आशीर्वाद है और जनता हमें आशीर्वाद देती है। चूँकि मैं कभी भी अपने को इस Panchayat का मुखिया नहीं, लोगों का सेवक मानता हूँ और लोगों को सम्मान देता हूँ और सम्मान के साथ उनसे बात करता हूँ, उनके सही जो समस्या है उसके सुनने का काम करता हूँ। हाँ, यह बात सही है कि सभी लोगों की समस्या जितनी है उसको मैं नहीं सुलझा पाता हूँ। कुछ लोगों के मतलब नियम कानून नहीं जानने के कारण उनका जो समस्या होता है वो हमसे कहते हैं, लेकिन मेरा धर्म बनता है, चूँकि हम लोग पंच जनता और सरकार के बीच कड़ी हैं, तो जो सही सरकार का जो गाइडलाइन है उसको उनको समझाना और सरकार का जो गाइडलाइन है उनको समझाते हैं और उनकी समस्या सरकार तक पहुंचाना मेरा कर्तव्य है, मैं यही करता हूं।
आपके क्षेत्र का भी मैंने भ्रमण किया है, कहीं कहीं लोगों लोग आपसे नाराज भी हैं, खफा भी हैं, उन्हें आप कैसे समझाएंगे, कैसे बताएंगे, उनकी नाराजगी कैसे दूर करेंगे?
जी। देखा जाए नाराज़गी सही मायने में यह है कि जो लोग सही रूप से या तो नहीं समझते हैं या निजी उनकी वो हमसे मतलब एलर्जी है या एंटी इनकम्बेंसी है, इसके तहत है
नाराजगी इसके चलते हैं।
जी।
आंगनबाड़ी केंद्र का आपके इलाके में भी, आपके Panchayat में भी खस्ता हालत है, हर सभी को नहीं मिल पाता है उसका लाभ।
नहीं, ये गलत बात है, ये गलत बात है। हमारे Panchayat में आंगनबाड़ी सेंटर जितना है मैं उसको समय समय पर विजिट करता हूँ। अगर नहीं होता है तो मैं खुद सीडीपीओ से मिलता हूँ और उस पर कार्रवाई करवाता हूँ।
जो खाने पीने की चीज़ें आती हैं, चॉकलेट्स हो या फिर जो भी हो, जो महिलाएं गर्भवती हो जाती हैं उनके लिए वो मिलता है।
जी हाँ, वो मिलता है। जी हाँ, मिलता है, आज भी मिलता है।
इसका Report Card मेरे पास गलत आ गया है। आप आप नहीं, प्रत्याशी का इंटरव्यू चल रहा है सर, माफ़ी चाहते हैं। हाँ, इस वार्ड में।
सुनिए,
अच्छा,
हमारे Panchayat में जो आंगनबाड़ी सेंटर है ये पाँच नंबर पाँच नंबर वार्ड है और इस अरे ये, ये पहले आपसे जब पूछा जाएगा ना तब बोलिएगा, अभी चुप रहिए।
वार्ड है। एक सेकंड, प्रत्याशी जी का इंटरव्यू चल रहा है,
आपसे जो जो, जो बोलना है ना बोल लीजिएगा, बीच में नहीं बोल जो कहना सुनिए ना, ऑलरेडी
जनता से हम बातचीत करेंगे, जो फीडबैक है यही यही Report Card है।
वह सुनिए ना, मतलब जे बात हो से तू बाद में कह लिए ना,
बाद में हम जनता को भी बातचीत करेंगे, जनता से भी बातचीत करेंगे।
सुनो ना,
मुखिया जी, मुखिया जी ये ये Report Card है और जो हमने बताया कि जो भी त्रुटि है उसे आप दूर कर लें।
सुनिए, इसमें बता दें, पाँच नंबर वार्ड में आंगनबाड़ी सेंटर है, चार नंबर में अभी तक आंगनबाड़ी की बहाली नहीं हुई है।
अच्छा,
चार नंबर में जब सरकार का जब वैकेंसी आएगा तभी तो आंगनबाड़ी की बहाली होगी।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। अब वो क्यों रुका हुआ है ये मुझे पता है।
चार नंबर में उसकी अभी चार नंबर की बहाली नहीं हुई है, चार नंबर की बहाली होगी विधिवत। हम लोगों को उसमें कुछ करना भी नहीं है। ब्लॉक में आवेदन होता है, ब्लॉक के आवेदन के आधार पर प्रक्रिया है।
हाँ हाँ हाँ, वो प्रक्रिया सर मैंने पहले भी खबर दिखाया है। हाँ
और जहाँ तक लोगों का जो कहना था सड़क वगैरह, तो निजी ज़मीन में हम कुछ नहीं कर सकते हैं।
बिल्कुल नहीं कर सकते,
सरकारी जगह है, वहाँ आज भी आने जाने का रास्ता है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी जी ठीक,
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद हमारे साथ जुड़ने के लिए। जनता देखना है कि क्या अपना फैसला सुनाती है।
जी जी, जन जनता फैसला जनता के हाथ में है, जनता के फैसले का मैं सम्मान करता हूँ।
फैसला जनता के हाथ में है। अभी भी इंतजार है क्योंकि अभी तो प्रचार प्रसार चलेगा।
जी भी जी जी, अभी मैं जब तक हमको सर्टिफिकेट नहीं मिलता है अपने को मुखिया नहीं मानता हूँ।
<laughs> चलिए
सर्टिफिकेट मिलेगा तब मुखिया मानूंगा।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद सर हमारे साथ जुड़ने के लिए। लगातार इस क्षेत्र का हम भ्रमण कर रहे हैं और लगातार हम आपको पहुंचा रहे हैं। वीडियो में हमने आपको कहा था कि हम सरकारी योजनाओं के बारे में आपको जरा बताएंगे। तो सात निश्चय योजना एक ऐसी योजना चलाई गई बिहार सरकार की। अगर मान लीजिए कि अगर जितनी की राशि निर्गत की जाती है एक Panchayat के विकास कार्यों के लिए, उसमें से अस्सी फीसदी की राशि आपको सात निश्चय योजना में ही खर्च करना है। मुखिया जी हमारे साथ हैं और हम अब इनके सामने ही बात बोल रहे हैं, क्या सही है?
जी सही बात है।
तो अब ऐसे में सवाल यह उत्पन्न होता है कि अगर सौ रुपये की राशि अगर निर्गत की जाती है तो अस्सी रुपये सात निश्चय योजना पर ही खर्च की जाती है। जबकि पहले के नियम कानून में ये बनाया गया था कि आम सभा बुलाई जाएंगे, आम सभा में गांव की निजी समस्याओं पर चर्चा की जाएगी, आम सभा में तय किया जाएगा कि कौन से काम को करना बेहद जरूरी है। लेकिन अब नियम कानून कायदे बदल दिए गए हैं। सरकार के राज राज्य विभाग जो है वो वहीं से तय करता है, यानी पंचायती राज विभाग तय कर लेता है कि सात निश्चय योजना के अंतर्गत कितनी राशि कहां पर खर्च होगी। यानी आपके विकास के कार्यों का गणना आपके पटना में बैठे, आपकी राजधानी में बैठा पंचायती राज विभाग वहीं से कर लेता है। इसलिए जनप्रतिनिधियों से नाराज भी लोग हो जाते हैं, क्योंकि निजी समस्याएं धरातल पर कुछ और होती हैं और वहां पर गणना कुछ और कर लिए जाते हैं। बाद बाकी बची बीस फीसदी की राशि से आपकी बातें सुनी जाएंगी और उसी में आपका भलाई ढूंढा जाएगा। लेकिन ये होना पॉसिबल नहीं लगता है। अब देखने वाली बात है कि क्या नियम कानून में बदलाव होते हैं, क्योंकि पिछली बार सदन में इस बात को लेकर के भी चर्चाएं हुई थी। अब क्या नियम कानून में बदलाव होंगे तो किस प्रकार से विकास होंगे, विकास के कार्यों को लेकर आप क्या सोचते हैं, खास तौर पर आपकी Panchayat में मुखिया जी ने कितना विकास किया है। आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाइए, कमेंट करके बताइए। लगातार आपके क्षेत्र से पब्लिक ओपिनियन हम दिखा रहे हैं, बता रहे हैं जनता का मूड क्या है। हमारे साथ आप सभी का जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.